राम राम जी सभी भाइयों को, मैं बाबा रामदास और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल baba ki khari khoti। तो कल साहब दिन में तीन बजे स्मिता प्रकाश जी हैं, बड़ी हमारे देश की सीनियर जर्नलिस्ट हैं, उनका एक पॉडकास्ट प्रसारित हुआ है उनके यूट्यूब चैनल एएनआई पे। वो बड़े उनके पॉपुलर होते हैं पॉडकास्ट, पॉडकास्ट विद स्मिता प्रकाश। तो उसमें उन्होंने गेस्ट बुला रखी थी स्वाती मालीवाल, राज्यसभा सांसद, पूर्व अध्यक्ष दिल्ली महिला आयोग। तो वो उनसे पूछ रही थी कि साहब उस दिन मारपीट की जो घटना CM हाउस में दिल्ली में हुई, दिल्ली के मालिक के घर में क्या हुआ था? तो वो पूरा उन्होंने विस्तार से बताया है कि कैसे जो CM साहब का जो अवैध पीए है, जो कि इनफैक्ट तो वो अपने पद से बर्खास्त किया जा चुका है, उसके खिलाफ विजिलेंस इंक्वायरी और पता नहीं क्या क्या है, और वो किसी भी तरीके से संवैधानिक पद पे नहीं है, किसी मतलब कॉन्स्टिट्यूशनली वो कहीं एम्प्लॉयड नहीं है CM हाउस में, परंतु वो अपनी प्राइवेट कैपेसिटी में, CM साहब की प्राइवेट कैपेसिटी में मुख्यमंत्री आवास में रहता है, उनका कामकाज देखता है। तो स्वाती मालीवाल ने बड़े विस्तार से बताया है कि कैसे CM हाउस के अंदर पिटाई हुई और कैसे जो है मतलब विभव कुमार का पार्टी पे क्या होल्ड है, उसके बिना पार्टी में पत्ता तक नहीं हिलता। तो उन्होंने एक सवाल और पूछा कि जब आपके साथ इतनी गंभीर मारपीट की घटना, आप कोई सामान्य महिला तो है नहीं, आप राज्यसभा की सदस्य हैं पहली बात तो, you are a member of parliament number one, number two आप दिल्ली महिला आयोग की पूर्व चेयरमैन रही हैं दसियों साल तक, तो आपके साथ जब मारपीट की घटना हो रही थी तो केजरीवाल अंदर ही घर में थे। तो जब, जब वहां पे हल्ला गुल्ला, शोर शराबा, मारपीट, लड़ाई झगड़ा, छीना झपटी, झोटा नचौल, बाल खींच के आपको पटक के जो है लातों घूसों से मारा जा रहा था, हल्ला हो रहा था, उसके बाद देर तक विवाद होता रहा, सिक्योरिटी आई, मतलब जो तमाशा हो सकता था वो हुआ। तो दिल्ली का मालिक उस समय कहाँ था और मालकिन कहाँ थी? दिन का समय था, नौ दस ग्यारह साढ़े नौ बजे दस बजे की बात है। तो जब ये मारपीट लड़ाई झगड़ा हो रहा था तो दिल्ली का मालिक कहाँ था? वो क्यों नहीं आया देखने छुड़ाने? भाई उसके घर में, और उसका घर कोई प्राइवेट हाउस तो है नहीं, CM हाउस है भाई, सरकारी आवास है और आप एक संवैधानिक पद पे हो, एक संवैधानिक कैपेसिटी में उस घर के अंदर काबिज हो, स्थापित हो, तो तुम्हारे घर में इतना हल्ला गुल्ला मचा हुआ है, शोर शराबा है, तुम कहाँ थे, तुम आए क्यों नहीं, छुड़ाए क्यों नहीं, क्या था और क्या। अच्छा, इससे एक बात क्लियर होती है कि ये सब CM हाउस में जो कुछ भी हो रहा था ये सब केजरीवाल जी के दिशा निर्देशों से ही हो रहा था। तो मुझे ना ये पॉडकास्ट सुनते सुनते एक किस्सा याद आ गया, जो कि बिहार में जब चारा चोर जी जो है मुख्यमंत्री थे, तो उनके ज़माने में बिहार में क्या होता था, कैसे होता था, CM हाउस कैसे रन होता था, उसका एक व्यक्ति ने, मेरे एक मित्र थे, मित्र के एक आगे वो थे, रिश्तेदार थे, वो मुझे मिले थे। उन्होंने मुझे अपना स्वयं के साथ बीती एक सच्ची घटना बताई थी। तो मैं ये पॉडकास्ट सुनते सुनते मुझे वो याद आ गई, सुबह मैं सुन रहा था, तो मैंने डिसाइड कर लिया कि ठीक है, आज मैं अपने दर्शकों को वो किस्सा बताऊंगा। तो वो जो सुनाने वाला था, था वो ही was an executive engineer in the सिंचाई विभाग, I think नहर वाला जो डिपार्टमेंट होता है ना, उसका वो एग्जीक्यूटिव इंजीनियर था। तो उसने वहाँ के एक स्थानीय एमएलए से बातचीत किया कि भैया मेरा ट्रांसफर फलानी जगह पोस्ट करा दो। तो निश्चित रूप से कोई मलाईदार पोस्टिंग रही होगी तभी ना होगा, ऐसे कैसे हो जाएगा। तो उस मलाईदार पोस्टिंग के लिए वो एमएलए साहब ने पचास हजार रुपया तय किया। ये पुरानी बात हो गई, लगभग हाँ पच्चीस साल से ज्यादा पुरानी बात है। उन दिनों पचास हजार बड़ी रकम थी। तो एमएलए साहब से बात तय हो गई। तो उन्होंने बोला कि चलिए मैं आपकी CM हाउस बात करा देता हूँ। तो उस एमएलए ने बोला कि इतनी तारीख को इतने बजे कल परसों में आप CM हाउस आ जाइए। तो वहाँ चारा चोर जो है वो नीम के पेड़ के नीचे दतुअन कर रहा था और एमएलए वहीं मौजूद था। तो एमएलए साहब थोड़ी दूर से ही उसने सलाम बजाया CM साहब को कि साहब वो एक्सीएन साहब आए थे, मैंने ट्रांसफर के लिए जो कहा था। तो चारा चोर वहीं से दूर से बोला, हाँ हाँ ठीक है, वो जाके कार्यालय में मिल लीजिए, बोल दिए हैं। तो अब जब CM ने बोल दिया तो एक्सीएन साहब ने वो एमएलए साहब को पचास हजार रुपया दे दिया।
एमएलए साहब चले गए। तो एक्सीएन साहब को CM साहब के कारिंदों ने, उनके स्टाफ ने जो है एक ऑफिस अंदर बना हुआ था उसमें बैठा दिया। वो बैठ गए आराम से, चाय पानी हो गया। तो उसके बाद एक आदमी आया, उसने पूछा अच्छा आपको पोस्टिंग अच्छा फलानी जगह चाहिए, अच्छा ये है ये है ये है। फिर उसने एक दूसरी फाइल निकाली, उसमें अच्छा एक आपका घर यहाँ है, एक प्रॉपर्टी ये है, अच्छा लखनऊ में भी है प्रॉपर्टी, अच्छा पटना में भी है, ये आपका एक ठो मकान है। उसके उनके पास पूरी सूची थी एक्सीएन साहब की, पूरी काली कमाई से बनाए गए संपत्तियों की पूरी पूरा ब्यौरा था। अब एक्सीएन साहब का माथा ठनका, क्योंकि जिस पटना वाले वो घर की बात कर रहे थे वो उन्होंने बड़े शौक से, बड़ी रीच से, बड़ा पैसा खर्च करके बड़ा महलनुमा घर बनवाए थे। तो उन्होंने बोला कि ठीक है, ट्रांसफ़र हो जाएगा आपका, बस ये फाइल है, इस पे दस्तखत कर दीजिए। तो एक्सीएन साहब के सामने जब फाइल आई तो वो सेल डीड थी, वो बाकायदा पूरा वो जो स्टाम्प पेपर वगैरह पे सब कुछ होता है कि ये फलानवा मकान हम जो है अपना फलाने किसी एक बेनामी व्यक्ति को रजिस्ट्री कर रहे हैं। तो उन्होंने बोला साहब ये क्या है? बोला ये वो जो मकान है आपका पटना वाला उसकी रजिस्ट्री है। बोले ये तो सेल लेटर है। बोला हाँ हाँ। तो बोले ये क्या है? बोला आप मकान सेल कर रहे हैं ना? बोले हम तो नहीं करेंगे। बोले अरे बहुत अजीब आदमी हो बे तुम, मतलब पोस्टिंग करवाए हो ना, पोस्टिंग चाहिए ना? बोला हाँ। तो बोले बिना मुफ्त में करा लोगे पोस्टिंग हैं? तो बोले नहीं सर, पर वो तो पचास हजार की बात हुई थी, वो तो एमएलए साहब को हम दे दिए। बोले पचास हजार में इतना मलाईदार पोस्टिंग चाहिए तुमको, हैं? साइन करो चुपचाप। बोला नहीं सर, हमको हमको नहीं चाहिए पोस्टिंग, रहने दीजिए। बोले अरे पोस्टिंग ऑर्डर निकल चुका है, लाओ जी ऑर्डर लाओ। बोले ये देखिए CM साहब साइन, सब कुछ साइन हो चुका है, आपका ट्रांसफर हो चुका है, जाइए कल ज्वाइन कीजिए। अब ऑर्डर कैंसिल थोड़ी ना होगा, जो जो पोस्टिंग आपने मांगी थी वो आपको दे दी जा चुकी है, अब आप साइन कीजिए और जाइए। तो बोला नहीं सर, हम साइन नहीं कर पाऊंगा। बोले भैया देखो, आओ आओ देखो, चलो ये साइन नहीं कर पाएंगे भाई, ले जाओ इनको। तो सब तीन चार हट्टे कट्टे तंदुरुस्त किस्म के आदमी आए और एक्सीएन साहब को एक दूसरे कमरे में ले गए।
और उस कमरे में बाकायदा मतलब पिटाई का पूरा बाकायदे इंतजाम था, मतलब it was a very well researched, जैसे पिटाई कैसे करनी है। तो उनको चार आदमियों ने पकड़ा, सबसे पहले उनके मुंह में कपड़ा ऐसे पट्टी सी बांध दी गई, फिर उनको एक दीवार के कोने में जो है एक कोने में खड़ा करके उनके हाथ और पैर ऐसे मतलब बांध दिए गए, जैसे वो आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन में गोरू को नहीं, जान जानवर को बहुत कायदे से एक कोने में ले जाके ऐसा बांध दिया जाता है कि हिल नहीं पाता है। और उनका आगे से जो है हाथ पैर आगे से बांध दिया कि वो थोड़ा आगे की तरफ झुक गए, और पीछे कमर में भी बांध के ऊपर हुक में रस्से में वो रस्सी से बांध दिया गया कि गिर ना जाए, मतलब जहां है वहीं स्टेबल रहे। ठीक वो जानवर का जब इलाज होता है तो कैसे उसको बांध के एकदम सीखचम टाइट कर देता है, वैसे उनको एकदम टाइट कर दिया गया। और एक आदमी आया और पुलिसिया बेंत लेके उनके पिछवाड़े पे मारा कम से कम दस बेंत पूरी ताकत से। तो वो बोले कि पहले बेंत में जो है हमको लाल पीला दिखने लग गया। खुद एक्सीएन साहब ने ये किस्सा मुझे खुद बताया था। तो था पहले बेंत में मुझे लाल पीला दिखने लग गया और मुझे दूसरा तीसरा बेंत याद है, और उसके बाद मुझे याद नहीं है क्या हुआ और कितने बेंत मारे, मुझे मतलब गिनती नहीं है, पर शायद दस एक बेंत मारा था हमको। और कहते तीसरे चौथा के बाद तो शायद हम बेहोश होके जो है लुढ़क गए थे, और शायद लेटरिन पेशाब वेशाब भी पैंट में कर दिए थे मतलब। तो जब हम बेहोश हो गए पिटाई से, तो फिर कहते हैं फिर मेरे मुंह पे जो है पानी वानी मार के जो है वापस होश में लाया गया, मुझे पानी पिलाया गया, फिर वापस उसी कुर्सी पे बैठा दिया गया, वही उसी व्यक्ति के सामने, उसी फाइल के सामने। फिर पूछा कि अब साइन कर पाएंगे? तो कहते भैया हमने चुपचाप जहां जहां उस सब साइन बोले हमने साइन कर दिया, फाइल चली गई, हमारे हाथ में ट्रांसफर ऑर्डर आ गया। तो कहते वो आदमी अब फिर वापस आया, वो जो कुर्सी पे बैठा था, वो बोला कि बहुत मतलब दो चार ठो जो भोजपुरी में सामान्य शिष्टाचार वाली गालियां होती हैं उस तरीके से हमको संबोधित किया। बोला कौन चूतिया तुमको एक्सियन बनाए पे, तुमको इतना अकल नहीं है, कई साल से नौकरी कर रहा है तुम, हैं, तुमको सामान्य प्रोटोकॉल भी नहीं मालूम है साले, इतना मलाईदार पोस्टिंग तुमको चाहिए, दो साल तुम उस पोस्ट पे रहोगे, कितना पैसा कमाओगे, हैं? हराम का पैसा कमाने के लिए ही ना पोस्टिंग चाहिए, या वहां धर्म धर्मार्थ खाता खोलने के लिए पोस्टिंग चाहिए? देश का सेवा करोगे तुम उस पोस्टिंग पे, नहीं ना, माल कमाओगे ना तो अकेले खाओगे सारा, कौन तुम्हारा हिसाब किताब लेगा? तो पोस्टिंग चाहिए, उसका पेमेंट करो, जाओ और कमाओ, ऐसा ऐसा कई तो घर बनाओगे उस पोस्टिंग में, जाओ। तो हम सब उस पोस्टिंग पे पोस्ट हो गए और सचमुच हमने वैसे वैसे दो तीन घर बनाए उस एक पोस्टिंग में, इतना माल कूटे। तो सब ये कहानी है। तो कहानी का लब्बो लुबाब, जिस the moral of the story is कि ये जो अराजकतावादी जितने CM होते हैं या जितनी भी पार्टियां जो अराजकतावादी राजनीति करती हैं, उनके सभी CM हाउसेज में इस प्रकार की घटनाएं, मारपीट की, इस प्रकार का टॉर्चर हाउसेज, मार पिटाई करने वाला स्टाफ मौजूद रहता है अराजकतावादी सरकारों में, अराजकतावादी पार्टियों में। ऐसी ही एक मतलब खैर चारा चोर की अराजकता की तो खैर किस्से, उस पर तो ग्रंथ लिखे जा सकते हैं, उनका जो जंगल राज था। तो एक और बताते हैं कि कोई उस चारा चोर का ही कोई बहुत फेवरेट पर्सनल फिजिशियन था, वो का नाम, उन्होंने नई कार खरीदी थी, तो लोकल एमएलए उनका बड़ा अच्छा उससे रसूख था, दोस्त था या परिचित था, क्योंकि डॉक्टर साहब खुद चारा चोर के बड़े पर्सनल फ्रेंड्स में गिने जाते थे। तो वो पता नहीं शायद वो एम चार मतलब डॉक्टर साहब ने नई कार खरीदी तो एमएलए आया, बोला सर आप मुबारक हो, आपने नई गाड़ी खरीदी है, और उनसे मांग के ले गया कार एक दो दिनों के लिए या कहीं जाने के लिए। जब दो दिन चार दिन बाद गाड़ी नहीं आई तो इन्होंने फोन किया, तो वो जो है उसने कार लौटाने से मना कर दिया। तो अब ये डॉक्टर साहब गुमान में थे, तो डॉक्टर साहब गए चारा चोर के CM हाउस में, चारा चोर के पास शिकायत करने, तो क्या देखते हैं कि उनकी कार वहीं CM हाउस में ही खड़ी है। तो चारा चोर से बोले, यार सर हमारी कार जो है फलनवा जो आपका एमएलए जो ले आया है, भले अरे लड़के हैं कुछ खर्चा पर्चा दे दीजिए, ले जाइए अपनी कार। तो अगेन उस जमाने में वो डॉक्टर साहब पचास हजार रुपये दे के अपनी कार छुड़वाए थे, जो कि CM हाउस में खड़ी थी। तो भैया ये अराजकतावादी सीएम्स का यही हाल होता है। और हमारे केजरीवाल जी जो हैं वो कुछ नया नहीं कर रहे हैं, वो जो राजनीति कर रहे हैं वो आए थे देश की राजनीति बदलने, पर आज भारत के सबसे बड़े अराजकतावादी, सबसे भ्रष्ट, सबसे चोर, सबसे बड़ा डाकू, सबसे घृणित, सबसे निकृष्ट राजनीति यदि देश में कोई कर रहा है तो वो हमारे केजरीवाल सर हैं। और उनके CM हाउस में ऐसी तो ये, ये तो एक घटना है जो बाहर आई है ना, उससे पहले तो पता नहीं कितनों को पीट चुके हैं। मैंने सुना वो शांति भूषण और उसके बेटे प्रशांत भूषण को तो वो उसको भी इसी धक्के दे के दो चार पड़ाका मार के घर से भगाए थे सब। जो चीफ सेक्रेटरी को पिटवा सकता है अपने कार्यालय में या अपने घर में, तो स्वाति मालीवाल उसके लिए कौन सी खेत की मूली है। तो अब जितने भी लोग हैं अरविंद केजरीवाल के चेले, वो सब इन सब चीजों के लिए, अच्छा उसके चेले भी सब ऐसे, उनको उससे फर्क नहीं पड़ता। तीन सौ यूनिट बिजली फ्री मिल रही है ना, उसके बाद देश को लूट के खा रहा है तो खाने दीजिए हमको। अच्छा भारत का मतदाता कितने सस्ते में बिकता है ये देख लीजिए ना, कि तुम देश को लूट के खा जाओ, हमको तीन सौ यूनिट बिजली देते रहो बस। तो ये है सब राजनीति। तो आज ये वीडियो सुबह देखते देखते मुझे ये किस्सा याद आ गया, तो ये किस्सा गोई की श्रेणी में आ जाएगा आज का वीडियो। तो ऐसे ही सब किस्से कहानियां हमारे चैनल पे हम आपको यूं ही सुनाते रहेंगे। आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद। अगले फिर किस्से कहानी के साथ फिर से मिलते हैं जी। Thank you very much.